और मुंबई के चेम्बूर में महानगर पालिका एमवाइड में अधार सेंटर का उढ खायटन करने आए चेम्बूर के विधायक प्रकासपातिर कर और साथ ही पूरवनगर सेवी का सूपरदा प्रकासपातिर का इस तौरान इस्थानी लोग मौजूद थे चेंबूर में इस्थानी रईवासियों और अधार सेंटर की समस्या काफी दिनों से थी अब इस्थानी लोगों की समस्या का समधान हो चुका है जिससे अधार सेंटर जाके लोग अपना निवा अधार कार्ड बनवा सकते हैं और बने हुए आधार कार्ड में कोई गलती हुआ हो तो उसे सुधार भी करा सकते हैं अधार भी करा सकते हुआ हो तो उसे सुधार भी करा सकते हैं अधार केंद्र मुंबई के चेंबूर बीमसी में ग्राउंड फ्लोर पे चालू हुआ है कलेक्टर को मिलके कम से कम तीन चार बार मिटिंग होगी और यह भी चालू हुआ है और यह चालू होना इसके लिए नेसेसरी था कि आज देखो भार प्राइवेट भी आधार के अंदर चालू है और वहाँ पे जो रेट इतना है पास्तो जो मन मानी उनको बंगता है जल्दी बंगता है वो रेट ले लो उसका कोई बंदन नहीं है खुछ भी आना उनका मन में आया वैसा मर्जी वो पेमेंट लेते है इधर जो यह काईदे सिर उनको नया यह करना है तो फ्री करेक्शन को पचाज रुपे है यह रेट है और इधर यह बीएम्सी का बीएम्सी ने यह जगा दिया है उनको एक साइड पे करने के लिए और इसका लाब चेमबूर की जिनागरिक है इसका करेक्शन करना है या इसका आधर नहीं बना है उन्होंने इसका सुविधा और इसका लाब ले लो यहां आधार का सबसे पहले तो यह BMC M-Word में M-West Ward में खुला है तो मेरे खाल से जो भी बिल भरने आएंगे जो भी वर्ड ओफिस में M-Word Office तो में केंद्र है और यहां पर गॉवर्मेंट के तरफ से यह आयोजन किया हुआ है और जो हमारी विभाग अधिकारी है युवा सेने की उसके माध्यम से यह आधार कार्ड उपनिंग हुआ है और यहां पर सिर्फ आधार का रजिस्ट्रेशन ही नहीं होने वाला है पर जो गुवर्मेंट रिलेटेड जो बाकी के स्कीम है वो भी यहां पर आप आके उसका भी रिस्ट्रेशन कर सकते हो बहुत ज़रूरी था क्योंकि जो पब्लिक है जैसे गवर्मेंट का रूल स्चेज होता है कि उनको बायोमेटर करना है या बचों को स्कूल के लिए आधार चीए तो चेंबुर में कई भी आधार सेंटर चालू नहीं था तो हमारे माननिय साब आमदर साब है उन्होंने बहु यह योजना का सब लाभ ले सकते है उसके साथ हैं जो भी अभी नहीं ओजना ही जैसे आईउशमान भारत है जो लोगों को पता नहीं है मगर उनको बहुत पाइद है जो भी गवर्मेंट की सब योजना है वो हम लोग उनको यहां से प्रोवाइड करें हमारे लाड़ले आम के लिए लोग बटकते थे और उसके अंदर उसका जो दलाल लोग ते उसका फायदा उठा दे ते सो का 200-300 लेते थे लेकिन आज यह जो सेंटर है इस सेंटर में सामने जनता जो गरीब है उनको इसका लाब होएंगा और आप आमदार साब को मैं धन्यवाद देता हूं यह जो हुआ हुआ है